नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वित्त वर्ष 2021-22 का बजट पेश कर दिया है। बजट में सरकार का फोकस स्वास्थ्य, इंफ्रास्ट्रक्चर रिफॉर्म के जरिए अर्थव्यवस्था को बूस्ट देने पर रहा है। वित्त मंत्री ने हेल्थ के बजट में इजाफा किया है। वित्त मंत्री ने कोई नया टैक्स ना लगाकर इंडस्ट्री को राहत देने की पहल की है। चलिए आपको बताते हैं कि किस सेक्टर को क्या-क्या दिया गया है। सबसे पहले बात करते हैं किसानों की। 2021-22 में एग्रीकल्चर क्रेडिट टारगेट 16.5 लाख करोड़ का है। ऑपरेशन ग्रीन स्कीम में जल्द खराब होने वाली 22 फसलों को शामिल किया जाएगा। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड तक एपीएमसी की भी पहुंच होगी। कोची, चेन्नई जैसे शहरों में 5 बड़े फिशिंग हार्बर बनेंगे। तमिलनाडु में मल्टीपर्पज सीविड पार्क बनेगा। चलिए अब आपको बताते हैं कि इस बजट में गरीबों के लिए क्या कुछ है। One nation one ration card को 32 राज्यों में लागू किया जाएगा। 86% लोगों को इसमें कवर किया जा चुका है। उज्ज्वल योजना का फायदा 1 करोड़ और महिलाओं तक पहुंचाया जाएगा। चलिए अब आपको बताते हैं कि इस बजट में बुजुर्गों के लिए क्या कुछ है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट 2021 में पेंशनर्स को बड़ी राहत दे दी है। पेंशन में होने वाली कमाई पर अब टैक्स नहीं देना होगा। 75 साल के ऊपर के पेंशनर्स जिनकी सिर्फ पेंशन और इंटरेस्ट इनकम है, उनमें इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की अब जरूरत नहीं होगी। वित्त मंत्री ने कहा है कि देश की आज़ादी के 75 साल हो चुके हैं। वित्त मंत्री ने यह भी कहा कि 75 साल से ऊपर आयु के करदाता जिनकी आय पेंशन और ब्याज तक सीमित है, उनके लिए इनकम टैक्स रिटर्न भरने में छूट होगी। इसके अलावा सीनियर सिटीजन के लिए bank saving deposit, FD, RD और पोस्ट ऑफिस स्कीम से निवेश से एक वर्ष में हासिल होने वाला पचास हजार रुपए तक का ब्याज फ्री है। चलिए अब आपको बताते हैं इंश्योरेंस बैंकिंग सेक्टर के लिए क्या कुछ है। इंश्योरेंस एक्ट 1938 में बदलाव होगा। इंश्योरेंस सेक्टर में एफडीआई को 49% से बढ़ाकर 74% किया जाएगा। आईडीबीआई के साथ साथ दो बैंक और एक पब्लिक सेक्टर कंपनी में विनिवेश होगा। इसके लिए कानून में बदलाव होगा। एलआईसी के लिए भी आईओपीओ लगाया जाएगा। सरकारी बैंकों में 20,000 करोड़ का निवेश किया जाएगा। बैंकों को एनपीए से छुटकारा दिलाने के लिए asset reconstruction company, agent management company बनाई जाएगी। अब बात करते हैं एजुकेशन के लिए। एनजीओ, राज्य सरकार और प्राइवेट सेक्टर की मदद से 100 नए सैनिक स्कूलों की शुरुआत होगी। लद्दाख में हायर एजुकेशन के लिए लेह से सेंटर यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी। आदिवासी क्षेत्र में 750 एकलव्य मॉडल स्कूलों में सुविधा का सुधार होगा। अनुसूचित जाति के 4 करोड़ बच्चों के लिए 6 साल में 35,219 करोड़ रुपए खर्च होंगे। आदिवासी बच्चों के लिए पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप भी लगाई जाएगी। अब एक नजर डालते हैं हेल्थ के ऊपर। कोरोना वैक्सीन पर 2021-22 में 35,000 करोड़ खर्च किए जाएंगे। जरूरत पड़ी तो ज्यादा से ज्यादा फंड दिया जाएगा। और वहीं न्यूट्रिशन पर भी ध्यान दिया जाएगा। मिशन पोषण 2.0 शुरू किया जाएगा। वाटर सप्लाई भी बढ़ाई जाएगी। पाँच साल में दो दशमलव आठ सात लाख करोड़ रुपए खर्च होंगे। शहरी इलाकों के लिए जल जीवन मिशन शुरू किया जाएगा। शहरी स्वच्छ भारत मिशन पर एक लाख अड़तालीस करोड़ पाँच साल में खर्च होंगे। और वहीं वैक्सीन को भी देश भर में शुरू किया जाएगा। इससे पचास हजार बच्चों को हर साल उनकी जान बचाई जा सकेगी। चौसठ लाख एक सौ अस्सी करोड़ रुपए के बजट के साथ प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना की शुरुआत होगी। ये बजट नई बीमारियों के इलाज के लिए होगा। सत्तर हजार गांव के वेलनेस सेंटर को इससे मदद मिलेगी। 602 जिलों में क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल की शुरुआत होगी। अब बात करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर की। इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के लिए डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट की जरूरत है। इसके लिए एक बिल लाया जाएगा। बीस हजार करोड़ रुपए इस पर खर्च होंगे ताकि पांच लाख करोड़ रुपए पर लैंडिंग पोर्टफोलियो तीन साल में बनाया जा सके। पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को मोनेटाइज कराने पर ध्यान दिया जाएगा। नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन लॉन्च होगी। इसका एक डैशबोर्ड बनेगा ताकि इस मामले में हो रही तरक्की को देखा जा सके। नेशनल हाईवेज अथॉरिटी भी अंतर्राष्ट्रीय निवेश आकर्षित करेंगी। रेलवे भी फ्रंट कॉरिडोर को मोनेटाइज करेगी। आगे जो भी एयरपोर्ट बनेगा उसमें भी मोनेटाइजेशन पर ध्यान दिया जाएगा। अब बात करते हैं मेट्रो के लिए क्या कुछ खास है। शहरी इलाकों में बस ट्रांसपोर्ट सिस्टम शुरू किया जाएगा। बीस हजार बसें तैयार होंगी। इससे ऑटो सेक्टर को मदद मिलेगी और रोजगार बढ़ेगा। सात सौ दो किलोमीटर मेट्रो अभी चल रही है। सत्ताईस शहरों में कुल एक हज़ार सोलह किलोमीटर मेट्रो पर काम चल रहा है। कम लागत में टीयर दो शहरों में मेट्रो लाइस और मेट्रो नियो शुरू होगा। और इस बजट में टीम इंडिया की जीत का भी जिक्र किया गया है। निर्मला सीतारमण ने कहा है कि आज भारत उम्मीदों का देश बना हुआ है। रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था कि उम्मीद एक ऐसा पक्षी है जो अंधेरे में भी चहचहाता है। टीम इंडिया ने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया में जबरदस्त प्रदर्शन किया। इसमें हमें याद दिलाया कि हम लोगों में किस तरीके की क्वालिटी है। आज डेटा बताता है कि भारत में कोरोना की वजह से सबसे कम मृत्यु दर है। यही सारी बातें इकोनॉमी के लिए कायापलट की निशानी है। अब तक तीन बार ही बजट जीडीपी के नेगेटिव आंकड़ों के बाद पेश हुआ है। इस बार नेगेटिव आंकड़े दुनिया भर में आई महामारी की वजह से हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।